अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है OSI Model। उससे पहले अ, हम प्रोटोकॉल्स के बारे में देख लेते हैं। प्रोटोकॉल क्या है, सेट ऑफ रूल्स होते हैं, ठीक है, जिनको फॉलो करते हुए, ठीक है, हम अपने डाटा को ट्रांसमिट करते हैं, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है, या डिफरेंट टाइप की डिवाइसेस आपस में कम्युनिकेट करती हैं, ठीक है, प्रोटोकॉल्स को, रूल्स को फॉलो करते हुए। अब इसके कुछ एलिमेंट्स थे, सिंटैक्स, सिमेंटिक और टाइमिंग, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद जो है हमारे पास है स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड भी क्या है कि सेट ऑफ रूल्स होते हैं, ठीक है, ये गाइडलाइन होती हैं जिनको फॉलो करते हुए आ, हम क्या करते हैं, अपना नेटवर्क क्रिएट करते हैं। हम ये देखते हैं कि आ, हम आ, जो है मीडियम कौन सा फॉलो करेंगे, राउटर्स कौन से फॉलो करेंगे, ठीक है, अगर आपको परफॉर्मेंस चाहिए तो आप कौन सा राउटर फॉलो करेंगे, कौन सी केबल फॉलो करेंगे, तो ये तमाम चीज़ें आप लोगों के पास स्टैंडर्ड्स में आ जाती हैं, ठीक है। तो वही बात बता रहा है, network standard define guideline that specify the way computer access the medium to which they are attached, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखा जाता है कि कंप्यूटर उस मीडियम को कैसे, अ, जो है एक्सेस करेंगे, ठीक है, जिससे वो, अ, अटैच हैं। उसके बाद बता रहा है guideline also describe the type of medium, ठीक है, अ, यहाँ पे आप, अ, मीडियम के बारे में भी बताया जाता है कि कौन सा मीडियम, कौन सी केबल को आप लोग फॉलो करेंगे। उसके बाद था the speed use on different type of cables और वायरलेस टेक्नोलॉजीज यूज, ठीक है। हम ये देखेंगे कि आप कौन से मीडियम को फॉलो कर रहे हैं, वायर को यूज कर रहे हैं या वायरलेस को कर रहे हैं, आपको स्पीड चाहिए तो आप कौन से मीडियम को फॉलो करेंगे। Network communication use a variety of standards to ensure that data travel correctly and to its destination, ठीक है। यहाँ पे हम वैरायटी ऑफ स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते हैं जो इंश्योर करते हैं कि आपका डाटा प्रॉपर और करेक्टली जो है वो सेंड हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है। उसके बाद है, अ, लेयर टास्क, ठीक है। लेयर टास्क, अ, क्या है, क्यों यूज करते हैं, यहाँ पे बता रहे हैं reduce the complexity of communication task by splitting into several layers, uh, small task, ठीक है। कि हमारे पास एक टास्क है, हम उसको, अ, लेयर्स की फॉर्म में क्या कर देते हैं, स्प्लिट कर देते हैं। इससे हमारा जो लार्ज टास्क है, ठीक है, उसकी कम्प्लेक्सिटी रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक सेंडर है, उसने अपना कोई, अ, जो लेटर है वो सेंड करना है। अब वो क्या करेगा, the letter is written, put into an envelope and drop into mail box. कि जो सेंडर है वो लेटर को लिखेगा, लिखने के बाद इन्वेलप में पुट करेगा और पुट करने के बाद वो क्या कर देगा, अ, मेल बॉक्स में ड्रॉप कर देगा, ठीक है। उसके बाद डाकिया आएगा, वो क्या करेगा, ठीक है, वो लेटर को उठाएगा और पोस्ट ऑफिस ले जाएगा, ठीक है। Letter is carried from mail box to post office. अब फिर मेल बॉक्स में, अ, से उठा के पोस्ट ऑफिस पहुँचा दिया गया। The letter is delivered to carried by the post office. अब पोस्ट ऑफिस से उठा के उसको डिलीवर किया जाएगा, ठीक है। अब देखें, the parcel is carried from source to destination.
अब उसके बाद जो है आ, वो लेटर जो है रिसीवर के करीबी जो पोस्ट ऑफिस होगा वहाँ पे डिलीवर कर दिया जाएगा। वहाँ से फिर डाकिया आएगा, उठाएगा, उठा के मेल बॉक्स पे पुट कर देगा। अब जो रिसीवर होगा वो क्या करेगा, मेल बॉक्स से उठा के, ठीक है, और फिर उसके बाद रीड कर लेगा। तो इस तरह जो आपका कम्प्लेक्स टास्क है जब लेयर्स की फॉर्म में जो है डिवाइड हो जाता है, देन आपका काम आसान हो जाता है। अगर यही काम एक ही यूज़र करने बैठ जाए या एक ही लेयर करने बैठ जाए तो उससे आप लोगों के जो कम्प्लेक्सिटी है वो बढ़ जाएगी। कम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस करने के लिए आप लोग क्या करते हैं, लार्ज टास्क को आप लोग क्या करते हैं, स्प्लिट करते हैं और आप जो है आपका जो टास्क है वो लेयर्स की फॉर्म में इजिली जो है आप लोगों का डाटा शेयर हो सकता है। ठीक है, to reduce complexity of communication task by splitting into several layer small task. Functionality of layer can be change, हर जो लेयर होगी उसकी फंक्शनैलिटी क्या होगी, चेंज होगी। ठीक है, as long as service provide to layer above stay unchange, जो सर्विस है वो तो सेम रहेगी बट जो लेयर है वो अपनी फंक्शनैलिटी उसकी चेंज हो रही होगी। Make easier maintenance and update, each layer has its own task, each layer has its own protocol, her layer के अपने प्रोटोकॉल होंगे, हर लेयर के अपने टास्क होंगे, फंक्शनैलिटी होगी जो कि वो अपनी फंक्शनैलिटी को परफॉर्म कर रही होगी। उसके बाद रेफरेंस मॉडल, ठीक है, हमारे पास OSI model reference model है, उसके बाद TCP/IP है। अब OSI है क्या, ठीक है, इसको ISO ने डेवलप किया। Open system interconnection is the process of communication between two endpoints in a telecommunication network can be divided into uh, seven distinct group of related functions or layers। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों के पास OSI model में सेवन लेयर्स होती हैं और हर लेयर्स अपना स्पेसिफिक फंक्शनैलिटी परफॉर्म कर रही होती है और देन आपका डाटा जो है फॉरवर्ड किया जा रहा होता है। और हर लेयर के अपने क्या होंगे, प्रोटोकॉल्स होंगे, ठीक है, जिनको फॉलो करते हुए दो डिफरेंट जो डिवाइसेस हैं वो आपस में क्या कर सकती हैं, कम्युनिकेट कर सकती हैं। इसको किसने डेवलप किया, ISO ने, ठीक है। And ISO standard that cover all aspects of network communication in open system interconnection, it was first introduced in 1970, ठीक है। उसके बाद है create a layer when different abstractions is needed, each layer perform a well defined functions. अभी मैंने बताया कि हर लेयर क्या करेगी, अपना एक स्पेसिफिक फंक्शनैलिटी परफॉर्म करेगी। Function of layer chosen taking internationally standard protocol, her layer जो है अपना एक स्पेसिफिक फंक्शनैलिटी फॉलो कर रही होगी। हर एक लेयर का क्या होगा, एक स्पेसिफिक प्रोटोकॉल होगा। Number of layer large enough to avoid complexity, ठीक है, नंबर ऑफ लेयर जो है आप लोगों के जो टास्क है उसकी कम्प्लेक्सिटी को क्या करती हैं, रिड्यूस करती हैं।
Flow of data through each layer at one, her layer से आप लोगों का जो डाटा फ्लो करेगा वो एक टाइम में एक लेयर से एक दफ़ा ही करेगा। उसके बाद सर्विसेज हैं, सर्विसेज कौन कौन सी हैं? पहला है डाटा सेगमेंटेशन। डाटा सेगमेंटेशन का मतलब ये है कि आप अपने लार्ज डाटा को स्प्लिट कर देते हैं, ठीक है, या डिवाइड कर देते हैं into small segments. In this process large data files is divided into small segment sufficient enough to transmit over the network, ठीक है, कि आप अपने लार्ज डाटा को जो है यहाँ पे जो है स्मॉल सेगमेंटेशंस में, सेगमेंट्स में डिवाइड कर देते हैं ताकि आपका जो डाटा है वो प्रॉपर ट्रांसमिट हो सके। उसके बाद है packet acknowledgement. Each transferred segment is acknowledge with return message, ठीक है, कि आपका जो भी डाटा सेंड हो रहा होगा, फिर अगर वो सेंड हो जाएगा तो प्रॉपर आपका को एक्नॉलेजमेंट मिल रहा होगा कि प्रॉपर डाटा जो है सेंड हो चुका है और रिसीव हो चुका है, रिसीवर को रिसीव हो चुका है। तो यहाँ पे पैकेट एक्नॉलेजमेंट का मतलब ये है कि आपको हर मैसेज का एक जो है एक्नॉलेज मिल रहा होता है कि आपका प्रॉपर डिलीवरी हो चुकी है। उसके बाद है फ्लो कंट्रोल। दिस मैकेनिज्म, ठीक है, instruct sender computer to match its transmission speed with receiver computer, ठीक है। यहाँ पे जो है एक तो जो सेंडर कंप्यूटर जो है, ठीक है, instruct sender computer to match its transmission speed with the receiver computer. यहाँ पे जो सेंडर की जो स्पीड है वो रिसीवर से मैच की जाती है और देन आपके डाटा को सेंड किया जाता है ताकि आपका डाटा जो है लॉस ना हो जाए, ठीक है। अगर सेंडर की स्पीड कम हो रिसीवर की ज़्यादा हो तो ऑटोमेटिकली आपका डाटा अगर जो है थोड़ा डिले हो जाए तो ऑटोमेटिकली वो लॉस हो जाएगा। Error detection and correction. In this process, receiving computer verify the content of data. If any segment is corrupted, it will inform the sender that specific piece of data was damaged and must be retransmit. ठीक है, एरर डिटेक्शन करेक्शन में ये है कि रिसीवर जो है वेरीफाई करता है कि आया कि डाटा प्रॉपर जो है रिसीव हुआ या नहीं हुआ। अगर नहीं होता तो वो एक्नॉलेजमेंट भेजता है कि मुझे मेरा जो डाटा है वो क्या हो चुका है, आ, कोई लॉस हो चुका है, लिहाजा आप जो है वो स्पेसिफिक पीस ऑफ डाटा को दोबारा क्या करें, सेंड करें। डाटा कंप्रेशन का क्या मतलब है, आप अपने डाटा को कंप्रेस कर रहे होते हैं टू एलिमिनेट रिडंडेंट, ठीक है। उसके बाद क्या, segments are compress before transmission, के ट्रांसमिट होने से पहले आप यहाँ पे डाटा क्या किया जाता है, कंप्रेस किया जाता है। डाटा एनक्रिप्शन, एनक्रिप्शन का मतलब ये है कि आपके डाटा को कन्वर्ट करना, ठीक है, ताकि आप अपने डाटा को सिक्योर कर सकें, ठीक है, इनटू नॉन अंडरस्टैंडेबल फॉर्म में आप लोग क्या कर देते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं। To increase the data safety, segments are encrypted with a key already known by receiving system.
अब आपके पास, अ, सेवन लेयर्स हैं, ठीक है, application layer, presentation layer, session layer, uh, transport layer, network layer, data link layer और फिजिकल लेयर। ये जो पहली तीन लेयर्स हैं ये सॉफ्टवेयर लेयर्स कहा जाता है और लास्ट जो है ये हार्डवेयर लेयर्स होती हैं, और जो ट्रांसपोर्ट लेयर है ये heart of the OSI model है। अब एप्लीकेशन क्या है, ठीक है, यहाँ पे बता रहा है to allow access to the network resources, ठीक है। जितने भी सॉफ्टवेयर्स होते हैं या जितनी भी एप्लीकेशंस हैं like Gmail, Facebook, Yahoo, etc, सब एप्लीकेशन लेयर पे वर्क करते हैं, ठीक है। इसका काम क्या है, यूजर को इंटरफेस प्रोवाइड करना, ठीक है। इस यूजर पे यूजर वर्क करता है, इस लेयर पे क्या करता है, यूजर वर्क करता है, ठीक है। यहाँ पे काफी सारे सॉफ्टवेयर, अ, काम कर रहे होते हैं, यहाँ पे H T T P, F T P, telnet वगैरह ई टी सी, ठीक है। उसके बाद है प्रेजेंटेशन लेयर। प्रेजेंटेशन लेयर क्या है, translate, encrypt and, uh, compression data, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों की जो है इंक्रिप्शन भी हो रही होती है, डिक्रिप्शन भी हो रही होती है, ट्रांसलेट भी हो रहा होता है, कंप्रेस भी हो रहा होता है, देन आपके डाटा को ट्रांसफर किया जाता है। उसके बाद आता है सेशन लेयर, ठीक है। सेशन लेयर क्या करता है, to establish, manage and terminate session, ठीक है। इसका काम क्या है कि सेशन को एस्टैब्लिश करना, उसको मैनेज करना, ठीक है। अ, जब तक जो डाटा जो है यहाँ से सेंडर से सेंड होता है और जब तक रिसीवर तक नहीं पहुँच जाता तब तक जो सेशन लेयर है वो सेंडर के से रिसीवर की जो सेशन लेयर है उससे टच में रहती है। और अगर डाटा लॉस हो जाता है तो फौरन मैसेज आ जाता है कि आपका जो है डाटा लॉस हो चुका है। अगर डाटा प्रॉपर सेंड हो जाता है तो प्रॉपर आपके पास यहाँ पे सेशन लेयर में, अ, जो है सेशन लेयर्स में को मैसेज आ जाता है कि प्रॉपर डाटा जो है डिलीवर हो चुका है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि ये जो है आपको एक लॉजिकल पोर्ट की फैसिलिटी भी प्रोवाइड करती है। लॉजिकल पोर्ट का क्या मतलब है, यहाँ पे आप जो है डाटा को ट्रांसफर कर रहे हैं, फाइल को ट्रांसफर कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है इसकी एक अलग जो है पोर्ट होगी, मेल के लिए अलग होगी, मेल रिसीव के लिए जैसा कि पॉप थ्री है वो अलग होगी, ठीक है। ये तमाम चीजें आप लोगों को कौन प्रोवाइड करता है, सेशन लेयर। उसके बाद क्या है, ट्रांसपोर्ट लेयर, ठीक है। ये heart of OSI model है, to provide reliable process to process message delivery and error delivery. अब ये जो है बेसिकली जो ट्रांसपोर्ट लेयर है, ठीक है, ये क्या करती है, सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर दोनों को सपोर्ट प्रोवाइड करती है। सॉफ्टवेयर लेयर और जो है हार्डवेयर लेयर्स को सपोर्ट प्रोवाइड करती है, कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है। ट्रांसपोर्ट लेयर्स में आप लोगों की क्या होती है, सेगमेंटेशन होती है, या आपका डाटा जो है सेगमेंट हो रहा होता है, स्मॉल, अ, सेगमेंटेशन हो रही होती है ताकि आपका डाटा प्रॉपर सेंड हो सके। इसके अलावा आप लोगों को जो ट्रांसपोर्ट लेयर है वो टीसीपी और यूडीपी प्रोटोकॉल की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है।
ठीक है, जब भी आपको रिट्रांसमिशन चाहिए, आप चाहते हैं कि आपको एक्नॉलेजमेंट चाहिए, ठीक है, आपका डाटा लॉस हो जाए तो दोबारा उसको ट्रांसमिट कर सकें, ठीक है। पहले तो ये है कि आपका डाटा लॉस ना हो, तो ये तमाम चीज़ें आप लोगों को टीसीपी प्रोवाइड करता है, ठीक है। टीसीपी जो है आप लोगों का, ठीक है, जो भी आप डॉक्यूमेंट सेंड कर रहे होते हैं वो बेसिकली आप लोगों के टीसीपी के थ्रू हो रहे होते हैं। आपका कोई अक्सर आप डाटा सेंड कर रहे हैं, कोई एक चीज़ फेल हो जाती है, आपका एक्नॉलेजमेंट आ जाता है कि आपका डाटा लॉस हो चुका है, लिहाजा आप क्या करें, इस लास्ट जो है आ, फाइल को आप सेंड कर लें या लास्ट पिक्चर को दोबारा सेंड कर दें। इसके अलावा यूडीपी क्या है, यूजर डाटाग्राम प्रोटोकॉल, ठीक है। ये बेसिकली आप चाहते हैं कि फास्ट सर्विस चाहिए आपको, आप चाहते हैं बेशक डाटा लॉस हो जाए लेकिन रिट्रांसमिशन नहीं होनी चाहिए। अब इसमें क्या होगा, ठीक है, बेसिकली आप लोगों का जो कॉल कर रहे होते हैं, ठीक है, आप लोग जो कॉल कर रहे होते हैं, वीडियो देख रहे होते हैं, ठीक है, ये तमाम चीज़ें आप लोगों की किस में हो रही होती हैं, यूडीपी प्रोटोकॉल ये तमाम चीज़ें परफॉर्म कर रहा होता है, ठीक है। उसके अलावा है नेटवर्क लेयर। नेटवर्क लेयर में क्या है कि आप लोगों के पैकेट्स आ जाते हैं, ठीक है, कि सेशन लेयर में आप लोगों के क्या था, ट्रांसपोर्ट लेयर में आप लोगों की सेगमेंटेशन होती है, नेटवर्क लेयर में आप लोगों का जो है पैकेट्स की फॉर्म में डिवाइड होता है, ठीक है, और यहाँ पे आप लोगों के राउटर्स काम कर रहे होते हैं, यहाँ पे आप लोगों के आईपी काम कर रहे होते हैं, ठीक है। तो वही बात बता रहा है, to provide packet from source to destination, to provide internet working, ठीक है, वही बात बता रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप कह सकते हैं हमारे जो भी राउटर्स हैं वो इस लेयर पे वर्क करते हैं, जितने भी आईपी एड्रेसेस हैं हमारे यहाँ पे वर्क कर रहे होते हैं, और कौन से रूट को फॉलो करते हुए आपके डाटा को ट्रांसमिट होना है, ठीक है, या कौन से रूट को आपका डाटा फॉलो करके रिसीवर की साइड पे सेंड होगा, तो ये जो है आप लोगों को नेटवर्क लेयर क्या करता है, प्रोवाइड करता है। उसके बाद डाटा लिंक लेयर है। डाटा लिंक लेयर में आप लोगों का जो डाटा है वो फ्रेम्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। बेसिकली ये आप लोगों का डाटा है, हर लेयर पे डिफरेंट नाम से रिप्रेजेंट किया जा रहा है, ठीक है। अब नेटवर्क लेयर में आप लोगों का जो डाटा है पैकेट से फ्रेम की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, यहाँ पे हॉप टू हॉप डिलीवरी हो रही होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को जो है, ठीक है, error detection and correction capability भी यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। इसके अलावा फ्लो कंट्रोल भी आप लोगों का यहाँ पे होगा, ठीक है। उसके बाद है फिजिकल लेयर। फिजिकल लेयर में आप लोगों का जो डाटा है बिट्स की फॉर्म में सेंड हो रहा होता है, ठीक है। यहाँ पे कौन सा मीडियम फॉलो कर रहे हैं आप लोग, वायर कर रहे हैं, वायरलेस कर रहे हैं, ये तमाम चीजें आप लोगों की फिजिकल लेयर में आ जाती हैं। दोबारा देख लें, ट्रांसपोर्ट लेयर में आप लोगों की सेगमेंटेशन होती है, नेटवर्क लेयर में आप लोगों का जो डाटा है वो पैकेट्स की फॉर्म में जो है कन्वर्ट किया जाता है। यहाँ पे आप लोगों के राउटर्स और आईपी एड्रेसेस वर्क कर रहे होते हैं, ठीक है। और डाटा लिंक लेयर में आप लोगों का जो डाटा है फ्रेम्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, हॉप टू हॉप डिलीवरी हो रही होती है। फिजिकल लेयर में आप लोगों का जो डाटा है बिट्स की फॉर्म में सेंड हो रहा होता है, ठीक है। अब यहाँ पे वही बात बता रहे हैं, ठीक है, एक ही चीज़ है, इसको पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पे डाटा एक्सचेंज कैसे हो रहा है यूजिंग OSI Model, यहाँ पे बता रहा है कि आप लोगों का जो डाटा है हर लेयर्स की फॉर्म में सेंड हो रहा है, ठीक है। डाटा है ये अपना एड्रेस पुट करेगा आप सो ऑन, ठीक है। यहाँ पे डाटा लिंक लेयर है, यहाँ पे क्या होगा आप लोगों का एक ट्रेलर का कंसेप्ट हो जाता है, ठीक है। इसमें क्या है कि आप लोगों का जो डाटा जो है यहाँ पे आप लोगों को आ, कुछ एरर डिटेक्शन और करेक्शंस के लिए बिट्स होती हैं, ठीक है, ताकि आपका डाटा जो है आ, जो है कोई लॉस ना हो सके, ठीक है। तो यहाँ पे ये तमाम चीज़ें आ जाती हैं। उसके बाद इश्यूज कौन से थे और ये लेयर्स को फॉलो करते हुए इनको रिजॉल्व किया गया, ठीक है। Large bandwidth at lower cost, error corrections है, फ्लो कंट्रोल है, एड्रेसिंग की कैपेबिलिटीज हैं, मल्टीप्लेक्सिंग है, नेम है, मोबिलिटी है, राउटिंग है, फ्रेगमेंटेशन है और सिक्योरिटी है। अब फिजिकल लेयर क्या है? फिजिकल लेयर मैंने अभी बताया कि आप लोगों का जो डाटा है वो बिट बाय बिट की फॉर्म में सेंड होता है। Transport bit from one end to one end node to next. One of the major function of physical layer is to move data in the form of electromagnetic signal across transmission medium. It is responsible for moving of individual bit from one hop या node to next. ठीक है, आप लोगों का यहाँ पे डाटा बिट्स की फॉर्म में सेंड होगा। Both data and signal can be either analog or digital. ठीक है, अब टाइप ऑफ ट्रांसमिशन कौन से होंगे, ठीक है, वो कोई भी केबल हो सकती है, कोई भी वायरलेस के थ्रू आप डाटा ट्रांसफर कर सकते हैं। बिट रिप्रेजेंटेशन बिट जीरो वन की फॉर्म में होंगी। डाटा रेट स्पीड क्या होगी वो आप लोगों के केबल्स पे डिपेंड करेगी, ठीक है, मीडियम पे डिपेंड करेगी। सिंक्रोनाइजेशन ऑफ बिट, ठीक है, sender and receiver clock must be synchronize, ठीक है, ताकि आप लोगों का जो प्रॉपर डाटा है वो सेंड हो सके। Line configuration point to point है या पॉइंट टू मल्टी पॉइंट है। फिजिकल टोपोलॉजी कौन से फॉलो कर रहे हैं, ये तमाम चीजें यहाँ पे आ जाएंगी। ट्रांसमिशन मोड कौन सा है, सिंप्लेक्स है, हाफ डुप्लेक्स है या फुल डुप्लेक्स है, ठीक है। वही बात बता रहा है, physical layer is responsible for movement of individual bit from one hop to next hop, ठीक है। अब उसके बाद आता है data link layer. Data link layers के बारे में हमने पढ़ा है कि यहाँ पे डाटा आप लोगों का फ्रेम्स की फॉर्म में सेंड होगा, ठीक है। Data link layer is responsible for moving frame from one hop to next hop.
A frame is the unit of communication in the data link layer. ठीक है, मैंने बताया कि आप लोगों का जो डाटा है हर लेयर पे डिफरेंट नाम से रिप्रेजेंट किया जाएगा। वहां पे पैकेट्स आ जाते हैं आप लोगों के नेटवर्क लेयर में, ठीक है, ट्रांसपोर्ट लेयर में सेगमेंटेशन होती है, डाटा लिंक लेयर में हम फ्रेम का नाम देते हैं। Data link layer take the packet from network layer and encapsulate them frame, frames की फॉर्म में कन्वर्ट करेगा। If the frame size become too large then packet may be divided into small size frame. A receiver and data link layer pick up, ठीक है, signal from hardware and assemble them into frames. अब fields of data link layer कौन कौन सी फील्ड हैं? फ्रेम हेडर है, it contain source and destination address of the frame, ठीक है, एंड द कंट्रोल बाइट्स, ठीक है। हेडर्स में आप लोगों के पास सोर्स और डेस्टिनेशन एड्रेस आ जाता है। पेलोड में आप लोगों का मैसेज आ जाएगा जो कि डिलीवर होना है। ट्रेलर में क्या है, it contain error detection and correction bits होती हैं जिसको हम फ्रेम चेक सीक्वेंस भी कहते हैं। फ्लैग क्या है, two flag at two end mark the beginning and ending, ठीक है, and the end of frame, ठीक है। फ्लैग क्या बताता है आप लोगों का फ्रेम कहाँ से स्टार्ट हो रहा है और कहाँ पे एंड हो रहा है, ठीक है। उसके बाद वही बात बता रहा है, data link layer is responsible for moving frame from one hop to another hop, ठीक है। यहाँ पे फ्रेम्स आ जाएंगे, फिजिकल एड्रेस, मैक एड्रेस यहाँ पे होगा, ठीक है। आप लोगों का फ्लो कंट्रोल मैकेनिज्म्स कौन से हैं, ठीक है, एरर कंट्रोल, ठीक है, ट्रेलर होगा और रिट्रांसमिशन होगी, ठीक है। आप लोगों का ट्रेलर जो है आप लोगों का क्या होगा, एरर डिटेक्शन एंड करेक्शंस के लिए यूज होता है। और जैसे डाटा लॉस होता है तो दोबारा आप लोगों का जो है डाटा रिट्रांसमिट किया जाता है। एक्सेस कंट्रोल यहाँ पे आप लोगों के पास आ जाते हैं। अब यहाँ पे देखें आप लोगों का डाटा जो है एक नोड से, ठीक है, यहाँ पे हॉप टू हॉप डिलीवरी हो रही है, ठीक है। आपका डाटा सेंडर से सेंड हुआ, फिर एक राउटर पास जाएगा, फिर सेकंड राउटर, ठीक है, फिर थर्ड, अप ऑन आप लोगों का डाटा जो है प्रॉपर रिसीव हो जाएगा, ठीक है। डाटा लिंक लेयर से फिजिकल, फिजिकल से हॉप टू हॉप डिलीवरी हो रही है और इस तरह आप लोगों का डाटा क्या है ट्रैवल कर रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखें आप लोगों के बाद जो है डिफरेंट कंप्यूटर्स हैं, सोर्स कौन सा है 10 है और डेजिग्नेशन क्या है 87 है। ट्रेलर आप लोगों की एक्स्ट्रा बिट्स होंगी एरर करेक्शन और डिटेक्शंस के लिए, और आप लोगों का डाटा जो है जिसका एड्रेस जो है 87 है वहां पे आप लोगों का डाटा पहुंच जाएगा। Data link layer is responsible for moving frame from one hop to next hop, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा, फिर भी समझ नहीं है तो आप लोग पूछ सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।